अपने ब्रांड को गेट कैसे किया जाए, आज की वीडियो में इस पे बात करेंगे। देखिए, हम अपना ब्रांड बनाते हैं, हम उस पर बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करते हैं, उसकी मार्केटिंग करते हैं, उसकी लिस्टिंग करते हैं, अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ उसकी प्रेजेंट करते हैं कस्टमर को, उसकी इमेज बनाते हैं और कोई ना कोई मैप कर जाता है और हमारा नुकसान हो जाता है। तो आज की वीडियो में कंप्लीट बात करूंगा कि ब्रांड गेट कैसे होता है, जिससे आपका ब्रांड कोई भी मैपिंग नहीं कर पाएगा Flipkart में। प्लस इन्फ्रिंजमेंट वगैरह की हम लोग बात करने वाले हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, कुछ टाइम पहले मैंने ये वीडियो बनाई थी, एक साल लगभग हो गया है। इसमें मैंने बताया था कि अगर आपके प्रोडक्ट पे कोई मैपिंग करता है या आपकी इमेजेस, आपके डिज़ाइंस कोई मैप करता है तो उसको कैसे हटाना होता है। तो ये वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर ऐसा कुछ केसेस आपके साथ हो रहा है तो आप इजीली एक फॉर्म फिल करके, वो फॉर्म फिल करना मैं अभी दोबारा बता दूंगा। और सेम ऐसा ही डैशबोर्ड अभी भी है Flipkart का, पहले भी था सेम, तो वही आपको प्रोसेस करना है और यहाँ पर आप इन्फ्रिंजमेंट कर सकते हो, सामने वाले की लिस्टिंग ब्लॉक कर सकते हो। बट आज की वीडियो स्पेसिफिकली होने वाली है कि अपने ब्रांड को गेट कैसे किया जाए, जिससे कि गेट हो जाए आपका ब्रांड और उसके बाद कोई भी नया सेलर उसमें घुस ही ना पाए, राइट। तो घुस ही नहीं पाएगा तो उसके बाद मैपिंग वैपिंग का तो कोई उसके बाद केस रहेगा नहीं, राइट। तो इस वीडियो को ज़रूर देख लेना। चलिए सीधे मैं आ जाता हूँ यहाँ पर बायर पोर्टल पे, सॉरी seller portal पे Flipkart के, और हम वन बाय वन इस पे बात कर लेते हैं। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, मंथ एंड चल रहा है, सो मंथ एंड ऑफर्स हमारे अभी स्टार्ट हो गए हैं। अकाउंट मैनेजमेंट पे, कोर्सेज पे और ट्रेनिंग्स पे आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। अभी आप इस वाले नंबर पे या इन दोनों में से कोई भी एक नंबर पे व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हो और डायरेक्टली बात मेरी टीम से कर सकते हो, क्योंकि फेस्टिव सीजन आ रहा है, अभी से आपको अपना बिजनेस प्लान करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आने वाले दो तीन चार महीने लगभग बहुत बढ़िया सेल रहने वाली है। तो चलिए वन बाई वन हम स्टार्ट करते हैं। सो, ये देखिए, ये रिसेंटली हमारी एक क्लाइंट का मेरी Flipkart टीम ने ये कर किया था, तो मैंने उन्हीं से स्क्रीनशॉट ले लिया। यहाँ पर कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन हैं वो मैंने यहाँ पे हाइड कर रखी है। सो, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पे सेलर वाला जहाँ पे मैं अभी एनसर्कल कर रहा हूँ, ये 22 जुलाई को मेरी टीम ने अप्लाई किया था इनके ब्रांड गेट के लिए। ये दे, देख सकते हैं आप, थोड़ा सा दिख रहा है यहाँ पे I want to gate my brand, आप इसको जूम करके देख सकते हैं। कॉल मी नाउ, वहाँ पे आप अपना नंबर दे सकते हैं, राइट। सिर्फ इतना लिखना है, कोई ज़्यादा बड़ा लिखने की ज़रूरत नहीं है डिस्क्रिप्शन में। उसके बाद आप देखो 22 जुलाई और 23 जुलाई को विद इन 24 आवर जो सेलर सपोर्ट है उसका प्रॉपर रिप्लाई आ गया था। आप ये वाली लाइन पढ़िए एक बार, मैं इसको जूम कर देता हूँ एक बार। हाँ, आप ये वाली लाइन पढ़िए, we would like to inform you that our internal team is currently working on deactivating the unauthorised sellers. पहली बात तो ये। दूसरी बात यहाँ पर और हम देख लेते हैं, एजेंट का एक ये रिप्लाई आया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, we would like to inform you that we have deactivated the unauthorised seller. तो फाइनली इन्होंने 24 जुलाई को मे, मेल कर दिया था, मतलब रिप्लाई कर दिया था कि सक्सेसफुली हमने हटा दिया है सारे मैपर्स को, राइट। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं, आ, एक सेकेंड, हाँ ये वाली लाइन आप पढ़िए, as per our telephonic conversation on आपका number, we are glad to inform you that the brand has been gated. आप यहाँ पर देखिए, एक बार मैं इसको जूम करके दिखा देता हूँ, ये वाली लाइन आप देखिए, तो ये जो है वो गेट हो चुका है brand, राइट। तो इस तरीके से आप अपना brand भी गेट कर सकते हो और उसमें ज़्यादा कोई एफर्ट्स आपको लगने वाले हैं नहीं। पूरा प्रोसेस मैं आपको समझा दूंगा इस वाले वीडियो में, राइट। तो देखिए, उसके लिए ऑब्वियसली आपके पास अपना ट्रेडमार्क होना चाहिए और ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड स्टेज में होना चाहिए, तभी ये पॉसिबल है, राइट। तो उसके लिए आप जस्ट आपको क्या करना है, यहाँ पे हेल्प का टिकट रेस करने वाले पोर्टल पे जाना है। पहले टिकट रेस करने का ऊपर आता था, अब वहाँ पे नहीं आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है। नीचे आप देख सकते हैं राइट साइड कॉर्नर में, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। My help centre में आपको आना है। My help centre में आने के बाद यहाँ पर आप जस्ट ये लिस्टिंग एंड कैटलॉग वाली पे जा सकते हैं और लिस्टिंग एंड कैटलॉग वाली के बाद यहाँ पर लेफ्ट साइड में आप रिपोर्ट इन्फ्रिंजमेंट पे जा सकते हैं। रिपोर्ट इन्फ्रिंजमेंट के बाद यहाँ I want to report brand infringement पे आपको जाना है। जैसे आप जाएंगे, आप चाहें तो ये वीडियो भी देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप ये चीज़ें पढ़ सकते हैं, आपके काम की ही रहेंगी। उसके अलावा यहाँ पे एक चीज़ मेंशन करी गई है, जैसे ट्रेडमार्क वगैरह TMC जो होता है, अगर आपका ट्रेडमार्क नहीं बना है तो आप अप्लाई कर सकते हो उसके लिए। ऑब्वियसली सीए वगैरह हेल्प आपको कर देंगे उसके लिए, राइट। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, सबसे पहले अगर आपके पास ट्रेडमार्क है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप इसका सैंपल देख सकते हो। ट्रेडमार्क एक्चुअल में जो रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क होता है वो कैसा दिखता है, तो वो कुछ इस टाइप का रहता है। ऑब्वियसली पता होगा मैक्सिमम सेलर्स को। उसके बाद आपको यहाँ पे इन्फ्रिंजमेंट फॉर्म का लिंक दिया जाता है, ये आपको डाउनलोड करके फिल करके अपलोड करना है, राइट। तो उतना आ, मैं यहाँ से नहीं, इसके नेक्स्ट स्टेप से आपको बताऊंगा। अब आपको यहाँ पे जस्ट यहाँ पे नो क्लिक करना है। नो क्लिक करने के बाद यहाँ पे रेज टिकट का ऑप्शन आ गया है, यहाँ पे आपको रेज टिकट पे क्लिक कर देना है, राइट। जैसे ही आप रेज टिकट पे क्लिक करोगे आपके सामने इस टाइप का पोर्टल आ जाएगा। पर्सनल इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे हाइड कर रखी है, जैसे मेल वगैरह, राइट। ऑब्वियसली प्राइवेसी रहती है सेलर की। सो इस टाइप का पोर्टल आपके पास आएगा जैसे आप रेज टिकट करोगे। यहाँ पे सब्जेक्ट लाइन में ये लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर आ, बाकी चीज़ें यहाँ पे हटा देनी है और सिर्फ लिखना है get my brand, I want to get my brand, सिर्फ इतना लिख देना है। और डिस्क्रिप्शन में जैसे लिखा हुआ था I want to get my brand, please do it as soon as possible, और वहाँ यहाँ पर आप अपना नंबर ड्रॉप कर दो, बस इतना ही लिखना है डिस्क्रिप्शन में। इन्फ्रिंजमेंट फॉर्म में आपको यहाँ पर इन्फ्रिंजमेंट फॉर्म डाउनलोड करके फिल करके अपलोड करना है, राइट। तो सबसे पहले यहाँ पे डाउनलोड कर लो आप, डाउनलोड टेम्पलेट का ऑप्शन है। डाउनलोड टेम्पलेट करोगे तो कुछ इस टाइप का इन्फ्रिंजमेंट फॉर्म होता है, दो पेजेस इसमें होते हैं। इसको आपने डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद आपने इसकी फ़ोटोकॉपी निकालनी है और फिर इसको हाथ से फिल करना है, राइट। हाथ से कर सकते हो जैसा भी आपको कंफर्टेबल लगे। कई लोग सिस्टम से पीडीएफ क्रॉपर वगैरह वगैरह से कर लेते हैं, जो भी होता है पीडीएफ एडिटर। सो डाउनलोड करके आपको यहाँ पे उसको अपलोड करना है। अब आपको उसको फिल कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा, एक फिल करा हुआ फॉर्म मैं आपको दिखाऊंगा, राइट।
उसके बाद यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क जो है अपना वो अपलोड कर देना है, जो मैंने सैंपल दिखाया था। यहाँ पे आपको एफ एस एन डालनी है। एफ एस एन देखिए, जैसे जब आप इन्फ्रिंजमेंट वगैरह करते हो, किसी दूसरे सेलर के लिस्टिंग ब्लॉक करने के लिए जाते हो, तो यहाँ पर आप उसके एफ एस एन डालते हो कि किस किस एफ एस एन में सामने वाले ने आपकी कॉपी कर रखी है, राइट। और एफ एस एन आप किसी भी प्रोडक्ट का लिंक से निकाल सकते हैं। वैसे मैक्सिमम सेलर्स को पता होगा, मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। Flipkart के पोर्टल पे आप जाते हैं, कोई भी एक प्रोडक्ट जो जिसने आपकी mapping कर रखी है, जैसे मान के चलिए इस प्रोडक्ट ने आपकी mapping कर रखी है, तो इसका एफ एस एन आप डाल दीजिए। एफ एस एन आपको कहाँ मिलेगा, ऊपर लिंक में आप यहाँ पे पी I D लिखा हुआ देखेंगे। पी I D के बाद जो ये नंबर है, देखिए जो मैंने अभी हाईलाइट किया है पी डब्ल्यू बी जी, ये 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 इसका एफ एस एन है, राइट। और ये इसकी लिस्टिंग आईडी है। तो लिस्टिंग आईडी मांगते हैं तो ये है, और एफ एस एन मांगते हैं तो ये वाला प्रोडक्ट है, ठीक है। चलिए हम बैक चले जाते हैं। तो वो एफ एस एन की लिस्ट आपने प्रॉपर यहाँ पे डालनी है। एक दो एफ एस एन है तो यहाँ पे आप डायरेक्ट डालिए, और अगर अपलोड, अगर बहुत सारे लोगों ने आपका mapping कर रखा है तो यहाँ पे अपलोड आईडी इन बल्क करके आप एक्सेल फाइल में डाल सकते हैं। अब ये कौन सा केस बताया मैंने, जब आप किसी की लिस्टिंग ब्लॉक करवाना चाहते हैं, राइट। बट अभी केस क्या है, गेट करने का। तो गेट करने के केस में हो सकता है किसी ने आपकी mapping अभी नहीं करी हो, राइट, बट आप गेट करना चाहते हैं, तो इस केस में आप यहाँ पे अपनी एफ एस एन I D की, आप अपना लिस्टिंग आईडी, लिस्टिंग में जाइए, सारे एफ एस एन डाउनलोड करके यहाँ पे डाल दीजिए, राइट। उस केस में आप गेट कर रहे हैं, राइट। इस चीज, इस चीज़ को थोड़ा आपने समझना है। और यहाँ पर आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि यहाँ पे आप गेट ही लिखें, अगर इन्फ्रिंजमेंट होगा तो वो ब्लॉक भी हो सकती है, तो इस चीज़ का आपको खास ख्याल रखना है। एफ एस एन यहाँ पे डाल देनी है अपने जो भी प्रोडक्ट्स हैं। और उसके अलावा यहाँ पर कॉल बैक नंबर में आप अपने अपना जो भी नंबर होगा बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। ये मेरी टीम का नंबर यहाँ पर है, तो आप चाहें तो अभी इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं ऑफर्स वगैरह के लिए जो भी है, राइट। उसके बाद कोई और फाइल आप अपने brand के सपोर्ट में डालना चाहते हैं, जैसे कई केसेस में इमेज इन्फ्रिंजमेंट होता है, तो उस केस में आप अपने इमेज की रॉ फाइल यहाँ पे डाल सकते हैं और यहाँ पे लिख सकते हैं कि मैं रॉ फाइल डाल रहा हूँ, किसी ने मेरी इमेज को कॉपी कर लिया है, तो वो वो वाला केस है। अभी हम brand गेटिंग बोल रहे हैं तो यहाँ पे कुछ नहीं भी डालेंगे तो चलेगा, राइट। उसके बाद आप सबमिट टिकट कर देते हो। तो बस इतना सा आपको करना है। उसके बाद विद इन 24 आवर आपका brand जो होगा वो गेट हो जाएगा। अब आप अपने brand पे प्रॉपरली बिंदास काम करिए। आपको एक कॉल बैक भी आएगा जिसमें आपको पूछा जाएगा कि भाई आप ही का brand है, थोड़ा इंक्वायरी करी जाएगी। प्लस आपने किसी को ऑथराइजेशन तो नहीं दे रखा है, ये भी पूछा जाएगा। अगर आपने ऑथराइजेशन दिया है तो आप उनके जीएसटी वगैरह बता सकते हैं, वो आपके brand में सेल करने के लिए अलाउड होंगे, बाकी कोई भी अलाउड नहीं होगा, राइट। अब इन्फ्रिंजमेंट फॉर्म भरते कैसे हैं वो मैं दिखा देता हूँ। एक सैंपल मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, उसमें मैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन हाइड करके दिखा दूंगा। ये इन्फ्रिंजमेंट फॉर्म है जो फिल करा हुआ है, इसको आप देख सकते हैं कैसे फिल करा हुआ है। Flipkart इंटरनल प्राइवेट लिमिटेड है। यहाँ पर आपने अपने जो कंपनी है उसका नाम लिखना है, यहाँ पर आपने अपना एड्रेस लिखना है पूरा, ये देखिए पूरा एड्रेस लिखा हुआ है। यहाँ पे आपने अपना नाम लिखना है, यहाँ पे अपना अपना फिर से एड्रेस लिखना है, ओनर ऑफ brand, यहाँ पे आपने अपना brand नेम लिखना है। बस इतना ही हाइड कर रखा है, इसको आप देख लेना। उसके बाद फिर से आपने अपना यहाँ पे नाम लिखना है, टाइटल एंड कंपनी लिखनी है। उसके बाद आपने यहाँ पे एड्रेस लिखना है, यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस लिखना है, यहाँ पे टेलीफोन नंबर फिर से लिखना है, यहाँ पे डेट लिख देनी है और यहाँ पे आपने फिर से अपना नाम लिख देना है और प्लेस लिख देना है और यहाँ पे अपना जो डेट है वो डाल देनी है। यहाँ पर अपनी सील और साइन ज़रूर कर लेना। तो बस इतना सा आपको इसमें फिल करना रहेगा, ठीक है। इसके अलावा ये वाला जो सेकंड वाला पेज है उसमें आपको कुछ भी फिल नहीं करना है in case of brand getting. अभी हम brand गेटिंग पे बात करें तो कुछ भी फिल मत करना, जस्ट यहाँ पे आप अपना ये लो, मुहर लगा दो और साइन कर दो। बट जब इन्फ्रिंजमेंट वाले केसेस होते हैं उस केस में आपको ये प्रॉपरली फिल करना होता है, उस केस में आपको इसमें एफएसएन वगैरह भी डालने होते हैं यहाँ पर, राइट। और यहाँ पे टॉपिक सेलेक्ट करना होता है कि क्या आप करना चाहते हैं। तो इस तरीके से विद इन 24 आवर आप अपना brand गेट कर सकते हैं। कोई भी और इसमें डाउट होता है तो आप मेरी टीम को डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं, ये नंबर दे रखा है। बाकी फर्स्ट कमेंट में तो हमेशा नंबर होता ही है। Flipkart, Amazon, MEESHO की अगर रेगुलर अपडेट चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे रखा है, वहाँ ज्वाइन कर लेना। इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करा है तो फॉलो कर लेना। टिल then I hope सारे डाउट्स क्लियर हैं। कमेंट में बता देना अगर कोई और डाउट होता है तो। Till then keep selling on Flipkart.